पिशावर जहां पर मुश्रीय इतना आप खावर पक्तुन खा अजमल वजीर मीडिया किन माइनों से गुफ्तुमू कर रहे हैं दुकाने हैं, मेडिकल स्टोर्ज हैं, इस तरीके से तंदूर, दही और जो हमने जिनकी पहले इजाज़त दी हैं वो 24-7 हैं, वो उस तरीके से होंगे, लेकिन बकाया जो दुकाने हैं, जो प्लाजाज हैं, जो भी है, वो पाँच बजे का जो टाइम है, जो इस से पहले था, उसके उपर अमल दरामद हो है इस तरीके से हमने जुमा, हफ्ता और इत्वार का जो टाइम दिया था, स्पेशल हैर ड्रेसर्स और जो हजाम के दुकाने हैं, वो भी जुमा, हफ्ता और इत्वार, ये तिन दिन वो खुले रहेंगे, उनका भी टाइम, सेम पाँच बजे तक, ये जो कुछ हमने नर्मिया दिये, ये प्राइम मिनिस्टर अमरान खान साथ का वो विजन है, जो इस वक्त हम दो जंग लड़ रहें, एक कुरोना वबा के खिलाफ हम जंग लड़ रहें, अपनी अवाम की ताफ़स के लिए, और उसके साथ, हमने अपनी महिशत, अपने गरीब, गरीब के गुर्बत क लकीर से नीचे जो हमारी अवाम में वो जो गुजर रहें, उसका, ये हम उसके लिए कर रहें, और इसमें, मैं ये भी, अला ताला का हमारे उपर बड़ा पदल और करम है, कि इस कुरोना वबाग जैसे आई ये पूरी दुनिया में, आप लोगों के सामने, इस वबा में, अला का ये करम है कि हमारे मुलका प्राइम मिनिस्टर अमरान खान साहब है, जो गरीब का सोच रहें, जो मतवासित तबके का, दर्म्यानी तबका जो हमारा है उसका सोच रहें, कारोबार का सोच रहें, मैशित का सोच रहें, और अट अट अटाइम वो कुरोना की वबा के आप जो हम जंग लड़ रहे हैं उसमें भी खुद फ्रंट लाइन पे हैं और इस तरीके से हमारे खाइबर तख्तुल खुआ में हमारे वजिराला महमुद खान शाब खुद फ्रंट लाइन पे खुद सारे चीज़े और जिरी की एंस्ट्रेक्शन पे आज हम बजारों को चे इस वक्त खुद ग्राउंड पे मुझूद है और जैसे हैं कि आपको मालूम है कि हमारे सुबह के चीफ सेक्ट्री साब जो कि दिन रात काम कर रहे थे कुरोना वाबा जास से शुरू हुई है उनको भी कुरोना वाइरिस पाज़िव आया है वो अपने गर में बैठकर अप अपने तमाम जो कुरॉंटाइन हो चुके वो अपने तमाम जो सरकारी जिम्हदारिया हैं वो बड़े जबरदस तरीके से वो निबार है तो इसमें हमने जैसे मैं हमेशा से एक बात करता हूँ कि हमने अपनी जानों की इफाज़त से ज्यादा हमने अपनी अवाम के इफाज़त के लिए हम हर जगा पहुंच लें हम खुछ चीजों को मौनिटर कर लें और इसका मकसद में यह है कि इस करोना वबा से अपनी अवाम का तहफ़ हमने करना है और इस मौके पर हमें कहीं कहीं से ये रपोर्टे मिली थी फिर मनिस्टर साब के नोटस में भी ये चीज़ आई थी कि जो चिकन के अवाले से जो मुर्गयों की कीमते हैं वो इस मौके पर बढ़ाई गई है जिसके अडिस्टिक अड्मनिस्टेशन खुद अभी मुझे इन्होंने बताया और हम खुद अभी चेक भी कर रहे हैं और चेक भी कियें दो चीज़े जिसके अवाले से बड़ी क्रिस्टल क्लियर पालीसी है वो ये है कि जो जखिरांदोजी है और मुना करने वालों के खिलाब हम आडिनेस लेकर आए हैं जो आडिनेस हम लेकर आए हैं उसमें जखिरांदोजों के खिलाब जो एक्शन है वो हमने हमारी डिस्टिक अडिमिनिस्टेशन कर रही है और वो मैं वजब तोर पर कहना चाहता हूं कि जिरो टॉर्लेंस है इसमें हम किसी को माफ नहीं करेंगे अगर इस वक्त तिसी ने मेंगई तो साखता और जखिरांदोदी की कोशिश की मैं इस मौके पर ये भी जरूर कहूंगा कि जो नर्मिया है इतके बाद डेफिनेटली अभी जब वीड़ की जो वो है सुर्टेहाल है वो उसके उपर नेशनल कोडिनेशन कमेटी जो के प्राईम लिस्ट मरानखान साब के जिरुसादर्त होगी उसमे जो भी फैसले होंगे हमारे चीफ मौनिस्टर मामूत चाार दोरा जो जो हलात रहें उस सामने रखेंगे उसमेरे टास्क अज समें राड़र है जो बीमिटिंग भी होगी और उसके उपर अवाम को ताहफ़ज दे इस कोरोना वबा के हवाले से और इसी की इसे को मदनजर रखते हुए हम जो है वो सक्टिया कर रहे हैं अगर हम S.O.P. पे अमल करेंगे जो गुर्नमेंट ने बनाई हुए है अगर हम इस्टाती तादीर अथियार करेंगे अगर हम इन चीजों पे अ इसकी आभिट आप सके ही यहार करशल ते शहलने का मोदन करेंगे तो साथ हमारी मेर कारोबार, हमारे जो देहारी दार हैं, हमारे जो गरीड तपका है ऊसका जिमदी भी रवाद द्वाद होगी और दूसरा हम करोना का मुकाबला भी कर सकेंगे कुरोना एक हकीकत एक वबा है पूरी दुनिया में आपके सामने इसमें इसका वाहिज इलाज जो है वो एक्तियात है और समाजी दूरी है उसको हमने अख्तियार करना है और इस मुक्वे पे ये भी मैं आला ताला के फजल करम से जो प्राइम अनिस्टर इमरान खान साब ने जो उन्होंने अमर्जनसी केश प्रोग्रेम जो हमारा है एसास उस जैसा प्रोग्रेम अभी तक पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया गरीब अवाम को जिस शफाफियत से वो पैसे मिलें अभी खेबर तख्तुनफा की हुकूमत वजिराला साब का जो पैसला है जो सेकंड पैस में हमने अभी देने वो भी जो पैसे वो हम वो भी दे रहें इस तरीके से हमने जो जाकात के मत में हैं जो पहले सुबह के 29,000 खांदान जो है ते वो इडेंटिफाई थे उसको बढ़ाया गिया एक लाट तक एक लाट लोगों तक फैमिली तक बारह हाजार रुपए वो इस पैकेट के इलावा है जो मिलेंगे तो इसलिए हमें एक टाइम पे दोनों काम करने इस मौके पे अगेन मैं आपनी जो हमारी डिस्टिक एडमिस्टेशन है क्योंकि बड़ा जबरदस काम कर रहें और दिन रात चीजों को मॉनिटर कर रहें और देख रहें उनको और फिर जो हमारे स्पेशिली हमारे हिरोज़ डाक्टर्स परामेडिक स्काफ टिवी अमला और उसके साथ हमारे पुलीस हमारे रिस्क्यू हमारे दूसरे डिपार्टमेंट जो इसमक्ट परंट लाइन पे है इस कुरोना वबा के खिराफ मैं उनको भी सलाम पेश करत उनके विजन के मताबक विज हमारे सुबह के वजीराला माम्त खौनासाब की इंस्ट्रेक्ष्टिन पे हमने फुद प्रंट लाइन पे और हम फुद इस वक्त खुद ग्रांड पे हैं चाहे हौहे हमारी अधिस्ट्रीक अञ dealing भी करें और इसका मेन मकसद अपने अवाम को इस कुरोना वाबा से तहफूज है यही एक मकसद है और इन्शाला हो ताला इसको हमने शिकस हर सूरत में देना है इस मौके पे मैं ये भी जरूर एड़ करूँगा कि जो इस से पहले अगेर मैं वह बात दोबारा रिपीट कर रह हो गया इतकी वो दिन खतम हो गए तो इसलिए अब वो ही रूटीन पे हम जाएंगे जो इत से पहले था उस रूटीन पे जैसे हमने दुकानों के लिए उनके लिए पांच बजे का टाइम रखा हुआ है इस तरीके से जो जो जरूरी खुर्दोनोश की चीज़े हैं जिसमे मेडिकल स्टोर जिसमें ग्रॉसरी शॉपस है जिसमें जही तंदूर और दूसरे जो खुर्दोनोश की चीज़े है वो 24 गंटे के लिए कुले होंगे उसमें जो है टेकवे है और हम जो आडर जो वो करते हैं इसके जी वो जो जो बैकरिश के हैं वो और इस तरीके से बकाय जो हजाम के दुकाने वो जुमा हवता और इत्वार जिस तरह का पहले का तो उस पे हमने जाना है और इन्शालाओ ताला इसके बाद जो हमने फैसले करने अगर अगर अवाम ने साथ दिया और एसो पीस्ते अमल किया तो जो नर्मिया हमने किया इसमें हम मजीड नर्मिया करे लेकिन अगर अवाम S.O.P.S. पे अमल नहीं करेगी तावो नहीं करेगी तो फिर डेफिनिटली हमने अपने अवाम के ताफुस के लिए इस कुरोना वाबा से फिर सक्किया हमने करनी होगी तो इसलिए अपील है अवाम से कि वो जो हुकुमत के वज़ा करद है इस अपीजे उसके अमल दरामत करें शुगरिया अवाम की हिफादत के लिए ही किया जाते है